दोस्तों, जैसा कि आपको पता होगा कि RBI की अभी गाइडलाइंस के बाद अभी एक October से काफ़ी चेंजेस हो रहे हैं और उसमें से एक चेंज है फाइनेंशियल से रिलेटेड Card Tokenization. अभी इस वीडियो में आपको बताता हूँ Card Tokenization से आपको क्या फ़र्क पड़ेगा, इसका क्या फ़ायदा है, आप इसे कैसे एक्टिवेट कर सकते हैं, मैं आपको सब बताता हूँ बहुत ही आसान शब्दों में। तो दोस्तों, ये पूरा वीडियो ज़रूर से देखिएगा और ये ज़रूरी भी है आपको जानना। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों देखिए, जब भी आप पहले पेमेंट करते थे तो आपकी कार्ड डिटेल जो मर्चेंट की साइट होती थी, जैसे हम मान लीजिए अमेज़न की ऐप पे अपनी शॉपिंग करते हैं तो आप जब भी शॉपिंग करते हैं तो कार्ड की डिटेल आपकी वहाँ सेव हो जाती है। तो मर्चेंट की साइट पे, मतलब अमेज़न की साइट पे, उनके सर्वर्स पे वहाँ जो आपकी कार्ड डिटेल्स है वो सारी सेव हो जाती है। उसी सबको रोकने के लिए गवर्नमेंट ने अभी क्या किया है, टोकनाइजेशन सिस्टम शुरू किया है, जिसके चलते अभी आपकी जो कार्ड, जो सिक्सटीन डिजिट कार्ड है, वो उसकी डिटेल कहीं भी आपकी मर्चेंट की साइट पे, कोई भी पेमेंट गेटवे पे कहीं भी सेव नहीं होगी। बस एक टोकन जनरेट होगा, वो जाके उनके मर्चेंट के ऐप पे सेव होगा। तो उससे क्या होगा, जो आपकी जो सिक्योरिटी होती है, जो कार्ड की डिटेल है, वो कहीं भी शेयर नहीं होती है। अभी आपको देखिए इसे कैसे एक्टिवेट करना है, कैसे आप इसे यूज कर सकते हैं, तो मैं आपको बताता हूँ। देखिए, जब भी आप मान लीजिए अमेज़न पे कोई शॉपिंग कर रहे हैं, फ्लिपकार्ट पे शॉपिंग कर रहे हैं, जब भी आप पेमेंट करने जाएंगे तो वहां आपका वो सिक्सटी ऑलरेडी कार्ड अगर आपका एडेड है तब तो वो उसमें उसमें एक नीचे एक ऑप्शन आएगा कि save click payment as per the RBI latest guideline, तो आप उस चेक बॉक्स को क्लिक कर दीजिएगा। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो उसके बाद एक ओटीपी आएगा आपके मोबाइल पे, और ओटीपी आने के बाद आपकी एक जो टोकन जनरेट हो जाएगा, वो टोकन दोस्तों उनके जो मर्चेंट के साइट पर रहता है सर्वर, वहां सेव हो जाता है। तो जब भी आप नेक्स्ट टाइम पेमेंट करेंगे तो आपको सिर्फ आपको ओटीपी डालना होगा। आपको जो जो अभी 16 डिजिट आता था, पहले आपका पूरा डिजिट आता था, वो उनकी सर्वर पे नहीं सेव होगा, सिर्फ जो टोकन जनरेट हुआ था लास्ट टाइम वही उनके सर्वर पे अपडेट होगा, जो नंबर था वो आपका हट जाएगा। तो उससे क्या होगा, जो आपकी क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड के जो नंबर्स थे वो कहीं भी शेयर नहीं होंगे, किसी को भी नहीं पता चलेगा कौन बंदा है, सिर्फ ये टोकन जनरेट होगा वो एक बार सेव हो जाएगा। तो आपको कुछ नहीं करना है, जब भी आप पेमेंट करेंगे, जितने भी नए नए ऐप है, मान लीजिए अमेज़न पे किया तो एक टोकन जनरेट कर लिया, अब सेम कार्ड आपको फ्लिपकार्ट पे वहां आपको ऐड करना है तो वहां भी एक टोकन जनरेट होगा, वही टोकन फ्लिपकार्ट के सर्वर्स पे सेव होगा। तो इस तरीके से दोस्तों अलग अलग जितने भी आप एप्लीकेशंस होंगे उस पर अगर आप सेम कार्ड यूज कर रहे हैं तो आपको वहां टोकन जनरेट होगा, वो कार्ड की डिटेल सेव नहीं होगी। तो मुझे उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया हो। और ये आपको करना क्या है, आपको अगर ये नहीं करेंगे RBI वाला जो मैंने बताया चेकबॉक्स, तो आपको हर बार 16 डिजिट का जो नंबर है वो ऐड करना पड़ेगा, आपको बार बार डिटेल्स ऐड करनी पड़ेगी, वो भी एक हेडेक है। तो इसलिए मैं आपको रिकमेंड करूंगा आप अपना टोकन जनरेट कर लीजिए। मान लीजिए आप अमेज़न से बार बार शॉपिंग करते हैं तो हर बार तो आप 16 डिजिट जाके नहीं डालेंगे, तो उससे अच्छा कि आप जो चेकबॉक्स है कि यार Do the payment as per the latest S B I R B I guideline तो आप उस पर क्लिक कर दीजिए और या टोकन जनरेट कर लीजिए। नेक्स्ट टाइम आप आप जब पेमेंट करेंगे तो आपको सिर्फ़ जैसे पहले करते थे वैसे ही करना है, अपना सीवीवी डाल के आप ओटीपी आएगा, उसके बाद पेमेंट कर सकते हैं। पर वही, बस अंतर क्या होगा कि जो आपका नंबर जो सर्वर पे पहले सेव होता था सिक्सटीन डिजिट वो अब नहीं सेव होगा, सिर्फ़ वो टोकन जनरेट होगा और वही सेव हो जाएगा। वो एक वन टाइम एक्टिविटी है, उसके बाद आपको नहीं होगा। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया। तभी भी आपको कोई क्वेरी हो कमेंट बॉक्स में लिखिए, मैं उसका जल्द से जवाब देने की कोशिश करूँगा। ये एक अक्टूबर से लागू हो रहा है तो आपको अभी जब भी आप पेमेंट करने जाएँगे तो आपको ये चेंज दिखेगा। तो उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया हो। अभी भी आप दोस्तों कोई क्वेरी कमेंट बॉक्स में ज़रूर कर दीजिए, मैं आपकी हेल्प करूँगा। मिलता हूँ दोस्तों आपसे नेक्स्ट वीडियो में, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तब तक के लिए bye bye and take care. Thank you for watching this video.